आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ ड्राई फ्रूट्स के बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लड्डू। सर्दियों के मौसम में dry fruits ke laddu बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, ये एनर्जी देते हैं। अगर आप दिन भर में एक लड्डू खा लेते हैं या बच्चों को खिला देते हैं तो दिन भर एनर्जी रहती है, तो ज़रूर खिलाना चाहिए सर्दियों में ये स्पेशल dry fruits ke laddu. खासियत ये है कि इसमें ना हम चीनी ना ही गुड़ का इस्तेमाल करने वाले हैं, तो डायबिटीज़ वाले भी इन्हें आसानी से ले सकते हैं। तो बहुत ही फ़ायदेमंद लड्डू हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही अच्छी रेसिपी लेकर के आई हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की ये लड्डू की रेसिपी।
हाय एवरीवन, मैं हूं रक्षा और raksha ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज आपकी रक्षा फिर से हाजिर है आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
तो ड्राई फ्रूट्स लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं लगभग पचास ग्राम काजू, पचास ग्राम मैंने लिए हैं बादाम और पचास ग्राम ही मैंने लिए हैं अखरोट। यहाँ पर मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स बिल्कुल बराबर क्वांटिटी में लिए हुए हैं। इसका मेज़रमेंट सेम बोल से किया है। आप इसमें यहाँ पर चाहें तो अखरोट को स्किप कर सकते हैं, पिस्ता डाल सकते हैं, या जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है आप उसको स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक पैन रखेंगे और पैन में हम सबसे पहले बादाम को भूनेंगे। तो आपको कुछ भी नहीं डालना है, घी वगैरह, सीधे ड्राई रोस्ट ही इनको करना है। भूनना हमें इसलिए है क्योंकि बादाम हो या काजू, इनमें हल्की फुल्की नमी रहती है। अगर वो नमी रहेगी तो आपके लड्डू जो है जल्दी ही ख़राब हो जाएंगे। तो हमें इनकी सिर्फ नमी को दूर करना है, इसलिए हम इनको मीडियम फ्लेम पर लगभग एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेते हैं। जैसे ही बादाम हल्के से रोस्ट हो जाते हैं तब हम साथ में ही डाल देंगे काजू, और इसी तरह से हम काजू को भी हल्का सा भून लेते हैं ताकि इनकी जो नमी है वो सारी ख़त्म हो जाए और हल्की सी इनमें भुनाई हो जाएगी तो हल्का सा सौंधापन बढ़ जाता है और इनका जो कच्चापन है वो सारा ख़त्म हो जाता है। तो लीजिए, हमने काजू और बादाम को भून लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल इनकी हल्की सी कलर चेंजिंग हो गई है इस तरह से। बस इतना ही हमको भूनना था। तो चलिए इन दोनों ड्राई फ्रूट्स को हम सबसे पहले एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी तरह से हम भून लेंगे अखरोट को भी। अखरोट को हम अलग भूनेंगे, काजू बादाम को हम साथ में ही भूनेंगे। अगर आप पिस्ता डालते हैं तो पिस्ता को भी आप काजू बादाम के साथ भून सकते हैं। तो इसी तरह से हम अखरोट को भी भून लेते हैं। तो मीडियम फ्लेम पर ही हम इनको भूनेंगे। तो अखरोट को भूनने में लगभग हमें एक मिनट का समय लग जाएगा। तो लीजिए, हमने अखरोट को भी अच्छे से भून लिया है। तो इसको भी हम उसी प्लेट में अलग निकाल लेते हैं। जब ड्राई फ्रूट्स हल्के से ठंडे हो जाएंगे, ये देखिए हल्के से ठंडे हो गए हैं, मैं इनको छू पा रही हूँ। तो अब हम एक ग्राइंडर जार में इन सारे ड्राई फ्रूट्स को डाल देंगे।
और अब आपको इनको दरदरा पीस लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूं कि आप जैसे ही मिक्सी चलाएंगे ये बहुत तेज़ी से पिस जाते हैं, एकदम फाइन पाउडर बन जाएगा। तो आपको क्या करना है कि इसको ऑन ऑफ करते हुए केवल आपको तीन बार या तीन से चार बार ही ऑन ऑफ करना है। इतने में ही आपके जो ड्राई फ्रूट्स हैं अच्छे से दरदरे हो जाएंगे। अगर आपने कंटिन्यू चला दिया तो ये एकदम पाउडर बन जाएंगे, जो कि हमें बिल्कुल नहीं चाहिए हैं। हमें कुछ इस तरह से चाहिए कि थोड़े बहुत इसमें ड्राई फ्रूट्स के टुकड़े भी रहें, एकदम फाइन पाउडर इनका ना बने, हल्के से हमें दरदरे चाहिए। तो देख सकते हैं हम हमने इस तरह से ड्राई फ्रूट्स को पीस लिया है। और अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ बड़े बड़े टुकड़े रह गए हैं तो आप इनको अलग निकाल लीजिए, या तो आप दोबारा इनको ऑन ऑफ करते हुए पीस सकते हैं, या आप चाहे तो अलग से जो कुटना होता है अदरक कूटने वाला उसको, इससे आप इसको दरदरा कर सकते हैं, जैसा आपका मन हो। तो फिलहाल बहुत थोड़े से ही हैं तो मैं कुटने से ही इनको दरदरा कर लेती हूँ और मैंने इसमें ही इसको मिला दिया है। तो चलिए अब चलते हैं अपने अगले प्रोसीजर की तरफ। तो तो यहाँ पर मैंने लिए हैं पिंड खजूर, जिनको इंग्लिश में डेट्स बोला जाता है। तो यहाँ पर मैंने लगभग पचास ग्राम जितने ड्राई फ्रूट्स लिए थे, सौ ग्राम मैंने यहाँ पर पिंड खजूर लिए हैं। तो सबसे पहले तो हम इनकी गुठलियाँ अलग कर देते हैं और इनको बारीक काट लेते हैं। पिंड खजूर बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं, इनसे जो जिनकी हड्डियाँ कमज़ोर हैं वो भी दूर होती हैं, जिनकी हड्डियों में आवाज़ आती है वो समस्या भी दूर हो जाती है। बुज़ुर्गों को तो खास करके पिंड खजूर का इस्तेमाल करना चाहिए। तो अब हम इन पिंड खजूर को डालेंगे फिर से उसी मिक्सी में जिसमें हमने ड्राई फ्रूट पीसे थे, और इसमें लगभग हम एक कप डालेंगे पानी और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो लीजिए, हमने पिंड खजूर को पीस लिया है और इसका हमने एक पेस्ट बना करके तैयार कर लिया। तो चलिए अब हम फिर से चलते हैं गैस की तरफ। और गैस में अब की बार मैंने रखी है यहाँ पर एक कढ़ाई, और कढ़ाई में मैं खजूर के पेस्ट को डाल देती हूँ। सारे पेस्ट को हम डाल देंगे और इसमें मिक्सी में जितना भी पेस्ट लगा हुआ है उसमें हम थोड़ा पानी डाल करके उसको क्लीन कर लेंगे, साफ़ कर लेंगे। तो लीजिए, मैंने सारा पेस्ट निकाल लिया है और अब हम गैस को कर देंगे फुल, और फुल फ्लेम पर हम इसको अच्छे से चलाएंगे, यानी कि गर्म होने देंगे, पकने देंगे। और जैसे ही ये मिश्रण जो है पकने लगता है, यानी कि गर्म हो जाता है, तब आप बीच में चाहे तो गैस को थोड़ा बहुत मीडियम भी कर सकते हैं ताकि ये और अच्छे से पक जाए। तो अभी आप इसका एक चीज़ नोटिस करें, इसका कलर आप ध्यान से देख लीजिए कि इसका कलर कैसा है। और जब हम इसको चलाते जाएंगे, पकाते जाएंगे तो इसका कलर एकदम चेंज हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं इसका कलर एकदम डार्क हो चुका है। और अब इस स्टेज पर आप चाहे तो यहाँ ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा घी डाल सकते हैं। तो मैं एक चम्मच देसी घी डाल देती हूँ। यहाँ आप चाहे तो बिल्कुल भी घी ना डालें, लेकिन dry fruits ke laddu में थोड़े से घी अच्छे लगते हैं तो मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। अगर आपको घी से परहेज है तो आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। तो लीजिए, हमने इस पर थोड़ा सा घी डाल दिया है ताकि इसमें थोड़ी सी शाइनिंग आ जाए।
ये देखिए, और अब हम इसको अच्छे से चला लेते हैं। और अब आप इसको तब तक पकाएं जब तक कि ये जो है अपना तल छोड़ना शुरू ना कर दे। धीरे धीरे ये और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा और अपना तल है एकदम छोड़ना शुरू कर देगा। तो चलिए इसको हम और चला लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मिश्रण एकदम गाढ़ा हो गया है और ये अपना तल छोड़ने लगा है। लगभग मुझे पाँच मिनट लगे हैं इस मिश्रण को पकाने में और इस तरीके से लाने में। तो चलिए अब हम गैस को बंद कर देते हैं और मिश्रण को हम हल्का सा ठंडा होने देते हैं, ज़्यादा नहीं, हम बिल्कुल हल्का सा ही ठंडा होने देंगे। तो मिश्रण जो है हल्का ठंडा हो चुका है, आप देख सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने ड्राई फ्रूट्स दरदरे पीस करके रखे थे, हम डालेंगे ड्राई फ्रूट्स और इसको ड्राई फ्रूट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर आप चाहे तो इलायची पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं अगर आप फ्लेवर देना चाहते हैं तो। तो लीजिए, हमने ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर देने के लिए डाल रहे हैं आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे आप नारियल का बुरादा या घिसा हुआ नारियल भी कह सकते हैं। ये आसानी से बाज़ार में मिल जाता है या आप घर पर भी डेसिकेटेड कोकोनट बना सकते हैं। मैंने इसकी रेसिपी शेयर की हुई है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो लीजिए, हमने इसको भी मिक्स कर लिया है और ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है। तो अभी इससे आसानी से लड्डू बन जाएंगे। तो हम अभी इससे लड्डू बना लेते हैं। बस मिश्रण अभी हल्का सा गर्म है, बहुत ज़्यादा आप ठंडा ना होने दें। लीजिए, बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है मिश्रण हमारा। तो चलिए अब हम इससे लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो ये जो लड्डू हैं ये बड़ी आसानी से बन जाते हैं। जिन लोगों को लड्डू बनाते नहीं भी बनता है उनसे भी बन जाएंगे, क्योंकि अभी देख सकते हैं इसका जो मिश्रण है काफ़ी सॉफ्ट है, मुलायम है, क्योंकि अभी ये हल्का सा गर्म है। तो गर्म में ही आप बना लेंगे तो बड़ी आसानी से लड्डू बन जाएंगे। तो लीजिए हम इसी तरह से लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। तो लड्डुओं का साइज़ आप जितना पसंद करते हो बड़े साइज़ रख सकते हैं या छोटा भी रख सकते हैं। देखिए कितने आसानी से लड्डू बन रहे हैं, चाहे आप एक हाथ से बना लें या दोनों हाथ से बना लें, जैसे आपको बन जाते हैं आप उसी तरह से लड्डू बना करके तैयार कर सकते हैं। लीजिए हमने दूसरा लड्डू भी बना करके तैयार कर लिया है और इसी तरह से हम सारे लड्डू बना लेते हैं। तो ये लड्डू बहुत ही टेस्टी लगते हैं और साथ में हेल्दी बहुत हैं। सर्दियों में इनको आपको ज़रूर बना करके रख लेना चाहिए और अपने बच्चों को, फैमिली वालों को खिलाना चाहिए। तो लीजिए सारे लड्डू बन करके हो गए हैं तैयार। बहुत ही बढ़िया, टेस्टी और हेल्दी हमारे dry fruits ke laddu बने हैं, बिना चीनी के, बिना गुड़ के, बहुत ही आसान तरीके से हमने इनको बनाया है। तो आप भी इनको ज़रूर बनाएं इस सर्दियों में। dry fruits ke laddu बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, एनर्जी देने वाले होते हैं, तो आपको इनको ज़रूर बनाना चाहिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे।
तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक लड्डू तोड़ करके दिखा देती हूँ कि ये कितने अंदर से नरम है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट लड्डू बना है और इस तरह से आप लड्डू बड़े ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये लड्डू आप अभी जाइए घर पर बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके लड्डू कैसे बने और आपको खाने में कैसे लगे। वीडियो पसंद आया हो तो आपको करना है मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमें फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो आप वहां पर भी हमें फॉलो कर लें, वहां पर भी मैं अच्छी अच्छी रेसिपी लेकर के आती रहती हूं। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।